आप देखने हैं, आपको चैनल राम सहरनाडा कर रोड कुमार अटी के समीब टोटली उपर से पहाडी दर्कने के कारण कम से कम पचास मीटर नीचे आके नदी में पहुंच चुका है यह रोड ऊपर था तकरीवन कम से कम पचास मीटर नीचे आ चुका है और यह नीचे इस मलवे के कारण नदी भी बंद होगी थी, जो खुल चुकी है आप देख सकते हैं कि पीछे कितना पानी खड़ा हो गया है अब प्रॉपर नहीं चलिए अबर फिर भी पानी निकलना भी श्टार्ट हो गया और देखिए रोड की हाल तो और यह रोड कम से कम पचास मीटर नीचे आ चुका है प्रॉपर भी श्टार्ट हो गया है प्रॉपर भी श्टार्ट हो गया है प्रॉपर देखिए रोड और यह नीचे नदी नदी तक पहुंच चुका है एक बार इस नदी को बंद कर दिया तक पानी ने दुबारा अपना रास्ता बना लिया है और दुबारा यह रस्ता चल पानी नदी मतलब खुल चुकिए चलना श्टार्ट हो चुकी बद फिर भ पारी है जिससे हमें लगता नहीं कि यह रामसर ना लागड रोड कमारटी के स्मीफ जो बंद हुआ है यह कम से कम इसे खुलने में और दुबारा चलने में दस दिन का समय लग सकता है तो टोटली यह रोड खत्म हो चुका है आप देख सकते हैं कि रोड कहां होता था और कहां यह नीचे नदी के पास पहुंच गया है और यह रोड यहां पर पहुंच गया है रोड यह पैदल जाने लाइक भी नहीं बचा है क्योंकि अभी पहाड उपर से चल रहा है तो इसे परसासन को भी दुबारा से सुचारू रूप से चाल लू करने में बहुत जादा टाइम लगेगा क्योंकि किसी ने भी अन्दाज्या नहीं लगाया था कि इतनी बड़ी लैंड स्लाइडिंग हो जाएगी यह टोटल ही पहाड उपर से नीचे की तरफ धर कराए अब जैसे यहां पर रोड को खोलने का काम स्टार्ट किया जाएगा तो फिर से उपर से उसके चलने की आसंका बनी हुई है यह कुमार हटी के समीब राम्ण सहर नाला गडरोड टोटल ही बंद हो गया है जो कि अभी पैदल जाने लाइक भी रस्ता नहीं बचाए जो सडक थी वो अपनी जगह से नीचे थी सक कर कम से कम पचास मीटर नीचे आगी है कि आप जेख सकते हैं कि क्या स्थीती बनी हुई है कि आप जाए निचे आप जाए लोग करेंगा आपने अपने गहरों को यहां तो लोग करेवन ने अपने अपने गहरों को यहां से वापी सो चुके हैं जो ना लगड़ जाने वाड़े थे आप यहां पर देख सकते हैं कि यह है वो पॉइंट है और यहां अपर मीतियां वाला रोड जो आता था वो रोड है अज़ पानी चाल प्या वाई सले कि यहां रहा उसे वाजनी आरी यहां जाके यह देखिया अगले अगले पॉइंट पर जागा जिला जा एक ते जारे लुट के थोड़ धोड़ा जा रहा पर चल पया पानी थोड़ा खुल गया थोड़ा खुल गया रोड उपर से नीचे है वह अधनादी के पास पहुंग चुका है और यह रोड है रहां तित पड़ता है